मनी बती पर आपका स्वागत है इस वीडियो में हम खादिम इंडिया जो की एक लेदर सेक्टर की कंपनी है उस पर चर्चा करेंगे यह कंपनी भारत के अगड़ी निवेस दक आसीस का चोलिया जी के पुटफोलियो का ही हिस्सा है यह दुसरी सबसे बड़ी फुटवियर कंपनी है भारत की अगर हम नंबर अफ रिटेल इस्टोर की बात करें तो कंपनी उन्हें काफी सारे रिटेल इस्टोर खोल के रखे हैं आफ लाइन मार्केटिंग के लिए जो की एक अच्छी बात है और यहां साउथ इंडिया की पहली तिन कंपनीों में से एक है जो की अच्छी बात है कंपनी के लिए कंपनी ने हर एक एज उम्र के लिए और लिंग के लिए अलग अलग ब्रैंड निर्धारित की हैं मेंस के लिए ब्रिटीस वाकर लजाड और तुर्क ओमेन के लिए औरतों के लिए क्लियो और सैरवन टीनेज के लिए प्रो और सॉफ्ट टच बच्चों के लिए एड्रियाना लड़कियों के लिए और बोनीटो लड़कों के लिए तो ये एक काफी अच्छी बात लगी मुझे इस कंपनी की कि हर उम्र के लिए और हर लिंग के लिए कंपनी ने अलग-अलग ब्रैंड बनाए हैं जो की काफी अच्छी मार्केटिंग स्टाइल लगती हैं मेरे हिसाब से कंपनी इसके सांसत बैग, पर्स और स्कूल के जूते भी बेचती है अत्रिक्त आई के लिए और ये अच्छा व्यापार है कंपनी का पूर्वी भारत में ज्यादातर कारोबार है और इसका हेटकौर्टर कॉलकाता है कॉलकाता पूर्वी भारत में ही है इसलिए पूर्वी भ तो कम्पनी मिल रही है, फुट वियर सेगमेंट में, जिका रिटेल प्रिजेंस बहुत अच्छा है और इन्होंने अलग-अलग ब्रांड, अलग-अलग लोगों के लिए बना के रखे हैं, अलग-अलग कस्टमर के, के लिए बना के रखे हैं, जो कि काफी अच्छी बात है, और अगर हम footwear सेक्टर देखे भारत का, तो इसमें बाटा सबसे बड़ा खिलाडी है, और साथ में साथ कई सारे foreign player भी है, competitive सेक्टर है, दूसरे छोटे मजोले खिलाडी भी है और local players भी है, तो सेक्टर में growth की उमीदें हैं, कई सारे player हैं, लेकिन अभी भी under penetrated सेक्टर है, और इतना बड़ा population के लिए ये सेक्टर एक तरह से saturate नहीं हुआ है अभी भी, यहां तो एक अच्छी company है, जिसको आप अपने consumption theme की, जिसको आप अपने radar पे रख सकते हैं, यहां आपकी जानकारी के लिए बता दू, इनके portfolio के बागी stocks का visualization, मैंने अपने website moneypati.com पे किया है, और भविस के वीडियो की जानकारी के लिए आप moneypati YouTube चैनल पर subscribe करिए, subscribe करने के लिए वीडियो के नीचे एक subscribe बटन है, उस पे click करिए, click करने के बाद आपको एक घंटी दिखाई देगी, उस पे click करिए, इस तरह से जो भी वीडियो में upload करूँगा, उसका आपको पता चल जाएगा, और आप उसे देख सकते हैं, यहां आपकी जानकारी के लिए बता दू, मैं से भी पंजिकरित नहीं हूँ, इस वीडियो में जो भी जानकारी दी गई है, वह मेरी खुद की research है, और मैं इसे साज़ा करता हूँ, ताकि दुसरों को भी मदद मिल सके, धन्यवाद,